मैं अच्छे लाल सरोज janjagran चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ हैं एक अम्बेडकरवादी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं बहुजन युवा एकता मंच के। अध्यक्ष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आज का जो मुद्दा हमारा है कि जो पतंजलि के Ramdev जी हैं, उनका एक बयान आया था कि जो ये अम्बेडकरवादी या बामसेफ के हैं, उनको जो है, जो बाबा साहब अंबेडकर से रिलेटेड हैं, उनको जो है वैचारिक आतंकवाद घोषित कर रहे हैं।
जी जी जी।
आप वैचारिक आतंकवाद कहे हैं तो उनके इस टिप्पणी पर आप क्या बोलना चाहेंगे?
जी, पहली बार तो आपने कहा Baba Ramdev, तो पहली बार तो बाबा हो ही नहीं सकते, तो केवल Ramdev हैं और एक बिजनेसमैन है पतंजलि का।
जी। जी। हम्म, जी।
तो इन्होंने बहुत गलत कहा कि हम लोग वैचारिक आतंकवादी हैं।
जी।
उनको साबित करना चाहिए कि हम लोग किस तरह से वैचारिक आतंकवादी हैं। हम लोग अपने जो महापुरुष हैं उनकी विचारधारा पर चल रहे हैं। पहली बार तो जो पेरियार के बारे में कहा, बहुत गलत कहा, उनको, उनके ऊपर केस हो जाना चाहिए, उनको जेल होनी चाहिए।
जी। जी।
और दरअसल उनको तो अपना इतिहास नहीं पता है। अगर उनको इतिहास पता होता तो ऐसे कभी नहीं कहते, ऐसे कभी नहीं कहते। और जो जिस तरीके से कहा वैचारिक आतंकवादी, तो हम लोगों का जो बाबा साहब अंबेडकर संविधान बनाए हैं, हम लोगों का अधिकार है, हम अपनी बात रख सकते हैं।
जी।
तो जब उनको इतिहास पता होता तो जिस इतिहास को, संविधान को मानते हैं, हमारे हिसाब से वो मनुवादी हैं। मनुवादी होने का मतलब कि मनुस्मृति मानते हैं।
उन्होंने यह भी कहा था कि यह जो है सरकार को इस ये चीज़ें बंद कर देनी चाहिए। एक तरीके से वो बहुजन समाज को आवाज़ को दबाने की कोशिश करने कोशिश कर रहे थे।
जी जी। पहली बार तो जो कहा है वो, वो नहीं कहे हैं।
जी।
उनके जो आका हैं ब्राह्मण, वो आरएसएस के अध्यक्ष, क्योंकि जो ब्राह्मण है बहुत होशियार है, जानता है हम वो सामने नहीं आ सकता, तो इसलिए Baba Ramdev या Ramdev को भेज रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी जी। जी।
Ramdev को भेजे कि आप जाइए अपने जो समाज के हैं, हम मतलब जो हमारी समाज का जो आज जागरू-, जन जागरूकता है ये तेज़ी के साथ फैल रही है, और ब्राह्मणों का यहाँ डर होने लगा है कि अगर एक लोग जाग-, जागृत हो जाएंगे तो हमारा सत्ता शासन से हम चले जाएंगे।
जी जी। जी जी जी।
और जो बामसेफ के जैसे कहा कि बामसेफ एक आतंकवादी संगठन है, इनको बंद कर देना चाहिए, तो बामसेफ तो कहता है कि ब्राह्मण विदेशी है, हम मूल निवासी हैं, तो ये तो सत्य है कि हम मूल निवासी। आप साबित करिए कि हम कैसे मूल निवासी है, आप ये साबित करिए कि हम विदेशी नहीं हैं, यहाँ के मूल निवासी हैं।
जी। हम्म। जो Ramdev जी ने कहा वैचारिक आतंकवाद, तो उनके इस टिप्पणी पर आप उनको कुछ सुझाव या क्या कहना चाहेंगे इस पर?
हम्म। देखिए, पहली बार हम Ramdev जी कहते हैं कि आप बिजनेस करते हैं और बिजनेस करिए, और ये जो बहुजन समाज अपना काम कर रहा है उस पर करने दीजिए, आप इस पर टिप्पणी मत करिए।
जी।
नहीं जो पतंजलि चल रहा है ये केवल बहुजन समाज के दम पे चल रहा है, और आपको बहुजन समाज अपना मानता था, आप यादव हैं, आप हमारे बहुजन समाज के हैं, इसलिए जो आपका पतंजलि फे-, फेमस हुआ, बिक रहा है, बहुजन समाज की देन है, ब्राह्मणों की देन नहीं है।
जी। हम्म। जी।
तो आप ऐसी टिप्पणी मत करिए।
आप हमारे समाज के हैं, पहली बार तो आप आरएसएस के राष्ट्रीय प्रचारक हैं, फुल टाइमर, और पूरा बहुजन युवा एकता मंच इसका विरोध करता है और संभवतः इसका वो राष्ट्रपति को ज्ञापन भी देगा। नहीं तो जिस तरीके से रामलीला मैदान से आप सलवार पहन के भागे थे, पहली बार ये तो है आपको सलवार मिला कहाँ से हो?
जी।
सलवार आपको आया कहाँ से? या तो आप पहले से लेके गए थे या तो आपका विचार था कि हम वहाँ से भागेंगे, हमारे ऊपर ऐसे हो सकता है। तो अगली बार आप सलवार पहन के भागे थे, अब की बार आपको चड्ढी में भागना पड़ेगा, सलवार तक नहीं मिलेगा।
जी। समय दलित राजनीति नहीं समझ में आ रही है तो दलित राजनीति कहाँ पर है कैसे है इस इस पे आप बताइए कुछ।
देखिए, दलित राजनीति इसमें नहीं समझ में आ रही है क्योंकि दलित बटा हुआ है।
जी।
कोई Bhim Army, बसपा, ये सब अलग अलग हैं।
जी।
जैसे हमको जितने लोग हैं एक मंच पे आना चाहिए। जो Bhim Army है, बसपा है, जितने भी सामाजिक संगठन और गैर दलित राजनीतिक संगठन है, हमको एक मंच पे आएंगे। जब तक एक मंच पे नहीं आएंगे तब तक कुछ नहीं होगा। जैसे Bhim Army चंद्रशेखर रावण ने मायावती को खुला पत्र लिखा तो उनको स्वीकार करना चाहिए तभी।
हम्म। नहीं वो तो कहती हैं कि आरएसएस के जो है या भारत भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे पे काम कर रहे हैं उनके चेले हैं इस तरीके से।
नहीं, आप ऐसे कैसे कह सकते हैं? हमेशा तो आपने वो हमेशा बीजेपी के खिलाफ बोले हैं।
जी।
अगर ऐसी बात होती तो जेल आरएसएस बीजेपी उसको नहीं भेजती।
जी जी।
बताइए आप, आप ऐसे कैसे कह सकते हो आरएसएस के?
हमारे साथ हैं विपिन कुमार राजपासी जिला पंचायत सदस्य पद प्रत्याशी और हम हम इनसे पूछेंगे कि जो Ramdev का बयान आया है उस पर आप क्या कहेंगे?
सर पहले तो मैं कहना चाहता हूँ Ramdev को कोई जानकारी नहीं है। वो बिना जानकारी कुछ भी बोल देता है। सही तरह से सोचिए तो उसे कुछ जानकारी नहीं है एक तरह से वो मूर्ख ही है।
जी जी। हमारे साथ संदीप पासी भी हैं और हम इनसे पूछेंगे कि इनका क्या विचार है। क्या विचार है Ramdev के इस बयान पर?
सबसे पहले Ramdev को क्या बोलें, वो तो समाज के नाम पर ही एक कलंक के रूप में जाना जाने लगा है। अगर उसको इतना ज्ञान होता तो पहले अपने समाज के देखता, तब जाके मोहन भागवत की गोद में बैठता। उसको अपना इतिहास, जब किसी भी समाज को अगर अपना इतिहास नहीं पता होगा तो वो विरोध करेगा, जो कि यार Ramdev को अपना ही खुद वजूद नहीं है, जिससे आज बहुजन समाज जो उनका पतंजलि का प्रोडक्ट चल रहा है वो बहुजन समाज के दम पे चल रहा है। अगर जिस दिन बहुजन समाज उसको लेने से इनकार कर दिया ना, उस दिन वो आरएसएस क्या उसको कहीं पर भी कोई प्रोडक्ट लेने वाला उसको नहीं मिलेगा उसको।
Ramdev ने सीधा सीधा ये कहा है बहुजन आतंकवाद है ये आतंकवादी हैं।
अरे आतंकवादी जो विदेशी होते हैं ना, हम तो इस देश के हैं तो हम इस देश के आतंकवादी कैसे हो सकते हैं? विदेशी तो ब्राह्मण है तो ब्राह्मण विदेशी हुआ कि हम विदेशी हुए? गांधी ने कहा था कि अंग्रेज को मार के भगाओ, वो विदेशी है। तो जब आज हम लोगों की बात आती है तो हम लोग कहते हैं ब्राह्मण विदेशी है। तो अगर वो भारत का है तो उसका डीएनए आप मैच करवा लीजिए। जब डीएनए आज इसके पहले एक महीने पहले जब डीएनए आया था तो उन्होंने एक लाश को खुदवा कर डीएनए सिद्ध किया कि हम यहाँ के मूल निवासी हैं। जो मुर्दों को क्या भरोसा, आप जिंदों को करवा के देखिए तो उसी नस्ल का है ये Ramdev.
तो क्या आप कहना चाहते हैं कि ये जो Ramdev हैं ये ब्राह्मण हैं?
ब्राह्मण अब अगर जैसे मान लीजिए हम बाबा साहब की विचारधारा से मैच करते हैं तो हम बाबा साहब की विचारधारा के हुए तो हम बाबा साहब की संतानें हुए।
जी जी।
तो अगर जब आपकी मानसिकता उनसे मिलती है तो आप उनके बच्चे हो सकते हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है कि वो विदेशी ना हो।
जी जी।
आपका कहना है कि वो विदेशी हैं।
जी आपका आपका क्या नाम है?
संदीप पासी।
जी आप जो है जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम जनता से यही कहना चाहेंगे कि जैसे उनका प्रोडक्ट चल रहा है, हम अपने पूरे भारत के बहुजन समाज से अनुरोध करते हैं कि उनका प्रोडक्ट लेना बंद कर दें, उनका सामान यूज करना बंद कर दें, तो मतलब एक तरीके से उनका पूर्ण पूर्ण रूप से बहिष्कार कर दें तो उनको उनकी अपनी औकात पता चल जाएगी।